अमार ट्रेन का सफर तै करके मुंबे से बनारस आ रहा था वो मस्ती में दोफर के एक वजे चढ़ा लेकिन कुछ घंटे के सफर के बाद वो एक हाथसे का सिकार हो गया पूरी रेल को नुकसान पहुँचा था वो किसी तरह जान बचा कर उतरा उसे कम ही चोट लगी थी उसे पता नहीं था कि अब वो कहा है तभी एक बुड़ी अमा ने उसका हाथ थाम कर कहा बेटा अमा से रूट कर तु कहा भाग गया था उसने चोट कर पीछे की और देखा तगरीवन 65 साल की वो अमा उसे अपना बेटा समझ रही थी फिर तो आसपास के सारे लोगों ने अमर को बुड़ीया का बेटा सावित कर दिया उसे जवर्दस्ती बुड़ीया के घर जाना परा उस बुड़ीया के बेटे की सखल और उम्र पूरी तरह अमर से मिलती जुलती थी चलो थोड़ा मजे ले लेते हैं उसने मन ही मन सोचा रात को खाना खाने के बाद जैसी ही वह सोने के लिए कमरे में पहुचा तो चोग गया बुढिया की बहु गर्मा गरम दूद लेकर उसके पास आई वह भरे पूरे बदन की गोरी रंगी औरत थी अब मैं कभी आप से नहीं लड़ूँगी आपकी हर बात मानूँगी वह औरत उससे लिपटते हुए बोली क्यों क्या हुआ था अमर ने बड़ी हैराने से पुछा आप साधी के तीन मेने बात अचानक गायव हो गए थे सबने आपको बहुत ढून रहा पर आप कहीं नहीं मिले इस गम में बाबु जी भी चलव से वह रोते हुए बता रही थी मैं सब भूल चुका हूँ मुझे कुछ याद नहीं है मैं किसी को नहीं पाचानता वह सांत भाव से बोला उस औरत ने रात को उसे भरपूर दे सुख दिया सुबह के करीब साथ बजे उसकी नेंद खुली उसने बरस करके चाय पी दिन में पता चला कि वह दुकान चलाता था दिन भार में अपनी इस जिन्दगी के बारे में काफी कुछ जान गया उसकी चार बहने थी और वह एकलोता भाई है अमा के बेटे का तकरीवं पांच साल पहले साधी हुई थी उसके बाद लापता हो गया साइद सरक हाथसे में या किसी दूसरी हाथसे में दूसरी और अनपड और देहाती बहू जो 17-18 साल की उमर में ही ब्याक कर यहां आई थी कुछ ही दिनों में पती गुजर गया इसलिए बड़ी मुश्किल से मिले इस पती को वह सम्हाल कर रखना चाह रही थी काफी दिन ना मिलने के चलते उसने मरा मान लिया था क्या पता कहीं जिन्दा हो और लोट आया हो उस हादसे में क्या पता यादास चली गई हो इसलिए सास बहु दोनों ही अपने अपने तरीके से उसे याद दिलाने की कोशिस में थी दो दिन बाद ही सभी बहने बहनोई और बच्चे आ गए अमा यह तो अपना ही भाई है चौथी बहन उसे धंग से देखते हुए उसके हाथ पेरो को छुकर बोली क्या मैं अपने साले को नहीं पाचानता पक्का वही है मुझे तो सक्की कोई गुंजैस ही नहीं दिखती है सुधीर के सुधीर मैं तेरा तीसरे नमबर का जीजा हूँ साथ ही तेरी पतनी का बड़ा भाई भी जीजा उसके कंदे प्रहाथ रखते हुए बोला जी कहा कर वह चुप हो गया बस वह सब को बड़े ही ध्यान से देख रहा था उन्हें बहचानने की कोशिस कर रहा हो अरी अमा यहादसे में अपना यादस बिल्कुल ही खो बेठा है बाद में इसे सब याद आ जाएगा इतना कहकर उसकी बहान उसका हाथ सलाने लगी अमर मुमे में अकेला रहता था वहीं रहकर छोटा मोटा काम करता था जबकि यहाँ उसे पतनी भरा पुरा परिवार मिल रहा था वह सुधिर का हुबहू था आसपरोस वाले से लेकर के साथ साथ सारे नातिक दिश्तेदार उसे सुधिर मान रहे थे और यादास्त होया हुआ भी पतनी एकदम साई की तरह उसके साथ रहती था कि वह दोबरा भाग न जाए एक दिन दोफर का खाने के तकरीवन एक घंटे बाद वह अपना काम समझने की कोशिश कर रहा था यह उसकी दुकान थी कोई रजिस्टर या कागज पता चला कि सभी अंगुठा चाप थे अब कैसे बताए कि वह वी टेक है लेकिन चोटा मोटा चोर है मोटरसाइकल पर मास लगा कर जाना और तो के जेवर उराना और घरों में चोरी करना उसका पेसा है मगर इस परिवार में सभी सिधे साधे हैं उसकी तीसरे नमबर की बहान ने पूरे पांच दोले का सोने का हर पहना हुआ था गुरा रंग, दोहरा बदन, भारी भरकम सरीर पर वह हर जच रहा था जब वह गौर से उस हार को देखने लगा तो जट से बहनोई बोला क्यों साले साहा पसंद है तो रख लो इस हार को ऐसी बात नहीं है अमर सकपका कर बोला था फिर भी तो मेरी बहान के सुहाग हो अगर कुछ चाहिए तो बोलो मेरी बहन की विरान जिन्दगी में बाहर आ चुकी है जी जब हावुक होते हुए बोला ऐसा कुछ नहीं है अमर मना करते हुए बोला साम को उसका साला जब जाने लगा तो कुछ रुपे उसकी पतनी को देने लगा तो बोला दुकान काफी दिनों से बंद पड़ी हुई है मैं कल ही जाकर दुकान को सही करा दूंगा न भाईया मेरे पास पैसे हैं इनके पास भी जेब में रुपे हैं वो भाई को पैसे देने से मना करते हुए बोली मगर मैं तो दुकान चलाना भूल गया हूँ कैसे बेचुंगा उसके दिमाग में तेजी से कुछ चलने लगा क्या सोच रहे हो साले साहब जीजा मानो उसके चेहरों को गौर से पढ़ते हुए बोला दुकान मैंने कभी चलाई नहीं है मैं तो टेलिवीजन ट्रांजिस्टर फिर सुधारा जरूर जानता हूँ वह जीजा को समझाते हुए बोला फिर तो हमारे परोस में दुकान ले लेते हैं पांदस किलो मीटर में एक ही दुकान है खुब चलेगी जीजा हसते हुए बोला अगले दिन सुभा घर से थोड़ी दूर बंद परी दुकान उसे सौप दी गई तो दिन भर में उसे सुधार कर दुकान की सकल दे दी जरूरी समान का इदिजाम कर किया गया पहले दिन पांसो रुपे का कमा कर लाया तो बहुत खुश था जिजा भी उसके काम से खुश था वह उसे खुद घर छोड़ने आया था अम्मा यह तो कुसल का दिगर है देखो आज ही इसने पांसो रुपे कमा लिये अब तक यह पांच और पाच चुका है जिजा जोस में बोल रहा था हाँ बेटा आ गया है अब बेटा आ गया है ना मेरी सारी गरीबी दूर हो जाएगी अम्मा तकरीबा रोते हुए कह रही थी रो मत अम्मा मैं सब ठीक कर लूँगा अमर पहली बार बोला था रात को खाना खाने के बाद वह बिस्तर पर सोने पहुँचा तो पत्नी खुशी से भरी थी अरे आप तो बहुत ही कुसल कारीगर निकले वह चुहल करते हुए पूछ रही थी कुछ नहीं बस यूँँ ही थोड़ा बहुत जानता हूँ सोते समय वह सोचने लगा अब तक मैं चोर उचक्का था गंदे काम से पैसे कमाने वाला अब मैं महनत से पैसा कमाऊंगा और पड़िवार का फिर भरूँगा इतना सोचते सोचते उसने पत्नी के सिर पर प्यार से हाथ फेरा और बोला मैं तुम्हें अब कभी नहीं छोरूँगा कभी नहीं मुंबई में अकेले विरान जिन्दगी थी उसकी अभी यहां उसे पूरा परिवार मिल गया दोस्तों आप यह कहानी अच्छी लगी थी प्रीज हमारे वीडियो को लग किजिए और चैनल को सब्सक्राइब